Hello friends, ms coder में आपका स्वागत है। आज की video में हम जानेंगे कि ip address क्या होता है। आज की इस video में हम ip address से रिलेटेड सारे पॉइंट को कवर करेंगे। ip address के टाइम मतलब ip address के वर्जन कितने वर्क हैं, कितने वर्जन होते हैं, ip address कितने टाइप्स के हो सकते हैं और ip address की क्लासेस के बारे में भी हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो इस video को लास्ट तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो ज़रूर subscribe कर दीजिएगा। तो चलिए जानते हैं हम ip address के बारे में कि ip address क्या होता है। ip address stands for internet protocol address, यानी कि जो ip address होती है इसका जो फुल फॉर्म होता है, आई का मतलब होता है इंटरनेट और पी का मतलब होता है protocol. An internet protocol address is a unique numerical value provided for each devices. मतलब हर डिवाइस के लिए जो ip address होता है ये न्यूमेरिकल वैल्यू होती है। मतलब ip address जो होता है वो एक न्यूमेरिकल वैल्यू के फॉर्म में होता है और हर डिवाइस का एक अलग ip address होता है, जिस तरह से ये हो रहा। तो हम ip address को इस तरह से डिनोट करते हैं। सपोज कीजिए कि हमारे पास दो डिवाइस है, तो हर दोनों डिवाइस का जो ip address क्या होगा वो ip address अलग-अलग होगा। और ip address को जो हम सेपरेट करते हैं बीच में इस तरह से पॉइंट लगाकर हम इसको सेपरेट करते हैं। An IP address helps the internet to distinguish between routers, computers and websites. IP address जो होता है ये इंटरनेट की हेल्प करता है ये पता लगाने में कि मतलब जो कंप्यूटर्स हैं उनके बीच में डिफरेंस को पता लगाने में सब हेल्प करता है। सपोज कीजिए कि यहाँ पर कोई एक सर्वर है, यहाँ पर ये हमारा सर्वर है और यहाँ पर कुछ डिवाइसेज है, इनमें कंप्यूटर भी हो सकता है, स्मार्टफोन भी हो सकता है और राउटर्स भी हो सकते हैं। तो इनमें से किसी ने किसी टाइम सर्वर को क्या किया, रिक्वेस्ट भी किया किसी डेटा के लिए। तो सर्वर कैसे पता लगाएगा कि वो जो रिक्वेस्ट आई है इन डिवाइस में से किस डिवाइस ने उसको रिक्वेस्ट भेजा है। तो यहाँ पर जो ip address होता है वो हेल्प करता है सर्वर को ये जानने में कि ये रिक्वेस्ट किस डिवाइस से आई है। तो I hope कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर ip address कितने टाइप्स के हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो बेसिकली ip address होते हैं वो चार टाइप के होते हैं, public IP address, private IP address, static IP address and dynamic IP address. जो पब्लिक ip address होता है इसको हम ग्लोबल ip address भी बोल सकते हैं। और पब्लिक ip address जो प्रोवाइड किया जाता है वो नेटवर्क जो प्रोवाइडर होते हैं वो जनरेट करते हैं पब्लिक ip address को। पब्लिक ip address का मतलब ये होता है कि पूरे वर्ल्ड में जितने भी यूजर्स होते हैं वो उसको आसानी से एक्सेस कर सकते हैं, उसको बोलते हैं हम public IP address. Private IP address किसको बोलते हैं कि जो इसको हम लोकल ip address भी बोल सकते हैं। सपोज कीजिए कि आपके घर में कोई एक मॉडम है, इस तरह से कोई आपके घर में एक मॉडम है और इस मॉडम से आपके घर में जितने भी डिवाइसेज हैं वो सभी कनेक्ट हैं। तो हर डिवाइस का एक अपना ip address होगा और वो जो ip address होगा वो एक ip address कहलाएगा, लोकल ip address या फिर प्राइवेट ip address. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि प्राइवेट ip address क्या होता है और जो प्राइवेट ip address जनरेट किया जाता है वो मॉडम के द्वारा जनरेट किया जाता है, यानी कि सिस्टम जनरेट करता है प्राइवेट ip address. नेक्स्ट हो, होता है यहाँ पर स्टैटिक ip address. ये देखिए जो लास्ट के दो आपको ip address दिखाई दे रहे हैं, स्टैटिक और डायनेमिक, ये दोनों पब्लिक ip address के ही type होते हैं। स्टैटिक ip address का मतलब ये होता है कि ये ip address कभी भी चेंज नहीं होता है और डायनेमिक ip address हम उस ip address को बोलते हैं जो टाइम के हिसाब से चेंज होता रहता है। तो आई होप कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम ip address के वर्जन के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर दो वर्जन्स होते हैं ip address का, एक होता है आईपी वर्जन 4 और एक होता है आईपी वर्जन 6। तो जो पहले हमारे पास वर्जन था ip address का वो केवल आई फोर वी फोर था। तो वी फोर के अंदर ऐसी कौन सी मतलब कमियां रह गई थी जिसकी वजह से हमें ip address वी सिक्स को जनरेट करना पड़ा, तो उसको जानते हैं। देखिए जो आई पी वी फोर वर्जन था ip address का, उसकी जो लेंथ थी वो 32 बिट्स की थी और इसमें 4 ऑक्टेट होते थे। और ऑक्टेट किस तरह से होते हैं उसको देखिए। तो यहाँ पर ये हमने एक ip address का एग्जाम्पल लिया है, इसमें 4 ऑक्टेट है, यानी कि 1, 2, 3, 4। और इसकी जो रेंज होती है वो होती है 0 से लेके 255 के बीच में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस एग्जाम्पल के अंदर जितने भी यहाँ पर आपको नंबर दिखाई दे रहे हैं वो सब 255 के से कम है, यानी कि 255 से ज़्यादा नहीं हो सकता। और लास्ट पॉइंट यहाँ पर है कि ये जो आई पी वी फोर वर्जन था, यानी कि ip address का जो वी फोर वर्जन था, इसमें केवल हम 4 बिलियन ही ip address जनरेट कर पाते थे। तो आप खुद से अंदाज़ा लगा सकते हो कि पूरे वर्ल्ड में कितने डिवाइसेस होंगे। अगर हम हर डिवाइस को का एक अलग ip address जनरेट करें तो वो 4 बिलियन से ज़्यादा हो जाती है। तो ये एक यहाँ पर एक कमी थी कि पूरे वर्ल्ड में जितने डिवाइस हैं उनको एक यूनिक ip address नहीं मिल पा रहा था। तो जिसके लिए हमें क्या जनरेट करना पड़ा, हमें आई पी वी सिक्स को जनरेट करना पड़ा। जो आई पी वी सिक्स होता है इसकी जो लेंथ होती है वो 128 बिट्स की होती है, इसमें 8 ऑक्टेट होते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने 8 ऑक्टेट लिया। यहाँ पर दोनों में एक डिफरेंस और भी है। ये जो आई पी वी फोर था इसके अंदर जो न्यूमेरिकल वैल्यू थी वो केवल इंटीजर टाइप की थी, लेकिन यहाँ पर हम हेक्सा डेसिमल भी ले सकते हैं। जैसे देखिए थ्री एफ बी बी, और यहाँ पर जो हम सेपरेट करते हैं वो कॉलम लगाकर सेपरेट करते हैं। तो इस तरह से हम यहाँ पर न्यूमेरिकल वैल्यू भी ले सकते हैं और उनके साथ हम हेक्सा डेसिमल नंबर भी ले सकते हैं।
जो इसका रेंज होता है ipv6 का, वो जो रेंज होता है इसका वो जीरो से लेकर पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस के बीच में होता है और उसको हम इस तरह से भी जनरेट, अ, डिनोट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो 340 ट्रिलियन यानी कि इसमें जो हम जनरेट कर सकते हैं ip address वो 340 ट्रिलियन तक जनरेट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर एक अंदाज़ा लगा सकते हो कि अगर वर्ल्ड में हम हर डिवाइस को कई कई लाख भी ip address प्रोवाइड करें तब भी ये रेंज हमें, ये रेंज हमारे पास बहुत ज़्यादा रहेंगी। तो आई होप कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि ip address के बारे में हमने क्या-क्या पढ़ा है। चलिए अब हम पढ़ते हैं क्लास के बारे में। ये ip address का बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर देखिए ip address में पांच टाइप के क्लास होते हैं और इसको हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है। जो class a होता है इसकी जो रेंज होती है वो होती है ज़ीरो से लेकर 126 के बीच में, और यहाँ पर हम इसको इस तरह से प्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ पर जब भी हमें किसी ip address के बारे में पता लगाना हो कि ये किस क्लास से बिलोंग करता है तो हमें उसका जो पहला यहाँ पर ऑक्टेट है उसको देखना है। अगर ये ऑक्टेट ज़ीरो से लेकर 126 के बीच में लाई करता है, इसका मतलब ये क्या है, एक class a का ip address है। इधर चाहे ऑक्टेट कुछ भी हो, हमें सिर्फ इसको देखना है। फिर यहाँ पर क्लास बी है। क्लास बी की जो रेंज होती है वो 128 से 191 के बीच में होती है और यहाँ पर हमने इसका एक एग्जाम्पल भी लिया हुआ है। हमें सिर्फ इस पहले वाले ऑक्टेट को देखना है। अगर ये इस ऑक्टेट में जो नंबर है वो 128 से लेकर 191 के बीच में आ रहा है तो ये हमारा क्लास बी का एक ip address होगा। इसी तरह से यहाँ पर क्लास सी की जो ip address का जो रेंज होता है वो एक सौ बानवे से लेकर 223 के बीच में होता है और यहाँ पर देखिए हमने इसका एक एग्जाम्पल भी लिया हुआ है। और यहाँ पर देखिए इसका जो फर्स्ट ऑक्टेट है, इसका फर्स्ट ऑक्टेट का जो नंबर है वो 220 है, यानी कि 223 से कम है, यानी कि इस रेंज में ये बैलेंस कर रहा है। तो इसका मतलब ये क्या हुआ, क्लास सी का एक ip address हुआ। तो ये जो पहले तीन ip address की क्लासेस हैं ये नॉर्मल यूज़र जो होते हैं उनके लिए, जैसे हम जैसे नॉर्मल यूज़र के लिए हमें ये तीन क्लासेस प्रोवाइड की गई है। लास्ट में बचते हैं क्लास डी और क्लास ई। क्लास डी की जो रेंज होती है वो 224 से लेके दो सौ उनतालीस तक होती है और यहाँ पर हमने इसका एक एग्जाम्पल लिया हुआ है। ये जो क्लास डी होता है इसको हम मल्टीकास्टिंग के लिए भी यूज़ करते हैं। इसी तरह क्लास ई की जो रेंज होती है वो 240 से लेके 255 के बीच में होती है और यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसका हमने एक एग्जाम्पल भी लिया हुआ है और इसको हम रिसर्च वगैरह में इसको यूज किया जाता है। तो क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा पूछ लिया जाता है इसको, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में भी और यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम में भी पूछ लिया जाता है। इस तरह से हमें कोई class a दे देगा और वहाँ से हमें पूछ लेगा कि class a की रेंज क्या होगी।
या फिर दूसरे तरीके से हमें class a दे देगा और हमें कहेगा कि class a का ip address लिखो, तो हम यहाँ पर इस तरह से ip address लिख सकते हैं। तीसरा तरीका क्या हो सकता है यहाँ पर क्वेश्चन पूछने का, इस तरह से हमारे पास क्वेश्चन होगा और वो कहेगा कि इसमें से पता करो कि ये किस क्लास का ip address है। तो हमें सिर्फ इस पहले वाला जो ऑक्टेट है इसको ध्यान में रखना है। अगर ये 126 यानी कि 0 से लेकर 126 के बीच में लाई कर रहा है ये पहला ऑक्टेट, तो इसका मतलब ये class a का ip address है। तो आई होप कि आपको पता लग गया होगा कि ip address क्या होता है, ip address कितने टाइप के होते हैं। ip address के हमने दो वर्जन भी देखे हुए हैं और यहाँ से भी फ्रेंड्स एक क्वेश्चन आ जाता है कि इस तरह से हमारे पास कोई भी एक ip address दे दिया होगा और हमसे पूछ लेगा कि किस वर्जन का ip address है। तो अगर सिंपल वे में यहाँ पर आपको सिर्फ नंबर दिखाई दे रहे हैं इंटीजर टाइप के, तो आप यहाँ पर आईपी वर्जन वी फोर बोल सकते हो, यानी कि आईपी वर्जन 4 बोल सकते हो। अगर यहाँ पर आपको हेक्साडेसिमल नंबर दिखाई देते हैं तो आप इसको ip address वी सिक्स भी बोल सकते हो। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि ip address क्या होता है। और अगर फिर भी इस टॉपिक से रिलेटेड आपके माइंड में कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.